आज है पाँच जून और पाँच जून से current affairs के जो भी इंपॉर्टेंट प्रश्न बन सकते हैं उन सभी प्रश्नों को इस वीडियो में जीके से रिलेट करके पढ़ेंगे, इसलिए वीडियो को पूरा देखें, स्किप ना करें। साथ ही यदि आप पीडी, इस वीडियो का पीडीएफ चाहते हैं तो आप हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं, जिसका लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो शुरू करते हैं। सबसे पहले कल का प्रश्न देखते हैं, जिसका उत्तर आपको कमेंट करना था। तो जो कल का प्रश्न था वो था, अभी हाल ही में किस बैंक पर आरबीआई ने चार करोड़ रुपए का जुर्माना लगाया है? तो अभी हाल ही में आरबीआई ने सिटी बैंक पर चार करोड़ रुपए का जुर्माना लगाया, इसलिए इसका सही उत्तर है पी। अब आज का वीडियो शुरू करने से पहले यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन दबाना ना भूलें, क्योंकि आने वाला प्रत्येक वीडियो आप तक पहुंचेगा सबसे पहले। तो शुरू करते हैं आज का वीडियो और सबसे पहला प्रश्न आज के देखते हैं। तो जो पहला प्रश्न है, लक्ष्मी विलास बैंक के सीईओ सुब्रमण्यम सुंदर का कार्यकाल अभी कितने वर्ष कितने माह बढ़ा दिया गया है? तो आरबीआई के अनुशंसा पर अभी लक्ष्मी विलास बैंक के सीईओ सुब्रमण्यम सुंदर का कार्यकाल छह माह के लिए बढ़ा दिया गया है, इसलिए इसका सही उत्तर है बी। अब ये मंजूरी आरबीआई ने दी थी और इनका कार्यकाल लगातार ये दूसरी बार बढ़ाया गया है। अब बात है यहाँ पे आरबीआई की, तो आरबीआई की स्थापना कब हुई? एक अप्रैल उन्नीस सौ तिरपन को। कहाँ पे हुई थी? कोलकाता में। और वर्तमान में इसका हेडक्वार्टर कहाँ है? तो इसका हेडक्वार्टर है मुंबई में। और इसके वर्तमान में जो गवर्नर हैं, गवर्नर कौन है? शक्तिकांत दास। और ये भारत के पच्चीसवें नंबर के गवर्नर हैं, ट्वेंटी फिफ्थ। अब देखते हैं आज का दूसरा प्रश्न। तो आज का जो दूसरा प्रश्न है वो है, ट्विटर ने अपना बोर्ड का नया अध्यक्ष किसे चुना है? तो ट्विटर ने अपने बोर्ड का नया अध्यक्ष अभी हाल ही में चुना है पैट्रिक पिचेट को, इसलिए इसका सही उत्तर है ए। और जो पैट्रिक पिचेट है ये गूगल के पूर्व सीएफओ है, गूगल के ये पूर्व सीएफओ है। सीएफओ बोले तो चीफ फाइनेंशियल ऑफिसर। ये गूगल में दो हज़ार आठ से लेकर दो हज़ार पंद्रह तक कार्य कर चुके हैं। कब तक? दो हज़ार आठ से दो हज़ार पंद्रह तक ये गूगल में काम कर चुके हैं। वो ओमिद कार्डेस्टानी की जगह लेंगे। पिचेट दो हज़ार सत्रह में ट्विटर से जुड़े थे। कब से? पिचेट जो है वो दो हज़ार सत्रह से ट्विटर के निदेशक मंडल में शामिल हुए और दो हज़ार अठारह के अंत से एक प्रमुख स्वतंत्र निदेशक के रूप में कार्य कर रहे हैं। अब बात है यहाँ पे ट्विटर की, तो ट्विटर के वर्तमान में सीईओ कौन है? Jack Dorsey. इसका गठन कब हुआ था? दो मार्च दो हज़ार छह को। कब हुआ? दो मार्च दो हज़ार छह को इसका गठन हुआ था।
इसका हेडक्वार्टर कहाँ है? San Francisco, California, United State of America. कहाँ पे? सैन फ्रांसिस्को, यूएसए में। अब देखते हैं आज का तीसरा प्रश्न। तो जो आज का तीसरा प्रश्न है, सीआईआई का नया अध्यक्ष किसे नियुक्त किया गया है? तो अभी हाल ही में सीआईआई का नया अध्यक्ष उदय कोटक को नियुक्त किया गया है, इसलिए इसका सही उत्तर है ए। तो कोटक महिंद्रा बैंक के एमडी और सीईओ उदय कोटक 2020-21, कब के लिए? 2020-21 के लिए भारतीय उद्योग परिसंघ, जिसे सीआईआई कहते हैं, यानी कॉन्फेडरेशन ऑफ इंडियन इंडस्ट्री के अध्यक्ष के रूप में चुने गए हैं और उनकी नियुक्ति विक्रम किर्लोस्कर की जगह की गई है। और इसके वर्तमान में उपाध्यक्ष कौन बनाए गए हैं? तो संजीव बजाज को सीआईआई का उपाध्यक्ष नियुक्त किया गया। अब देखते हैं आज का चौथा प्रश्न। तो आज का जो चौथा प्रश्न है वो है बाफ्टा के नए अध्यक्ष कौन होंगे? तो बाफ्टा, ये बाफ्टा क्या है? यह है British Academy of Film and Television Arts. इनके नए अध्यक्ष होंगे कृष्णेंदु मजूमदार। कौन होंगे? कृष्णेंदु मजूमदार। वह पहले अश्वेत व्यक्ति हैं जिन्हें बाफ्टा का तिहत्तर साल के इतिहास में, कितने? तिहत्तर साल के इतिहास में कोई अध्यक्ष बनाया गया है। वह पिप्पा हैरिस की जगह लेंगे। मजूमदार इससे पहले learning and new talent committee, क्या? Learning and new talent committee, इसमें क्या 2006 से 2010 तक काम कर चुके, अध्यक्ष रह चुके, और टेलीविजन कमेटी की 2015 से 2019 तक, कब तक? 2015 से 19 तक अध्यक्ष रह चुके। इस प्रकार से 9 वर्षों तक ट्रस्टियों में प्रमुख समूह में व्यक्तिगत तौर पर कार्य किया था। वह 14 वर्ष से बाफ्टा से जुड़े हुए हैं। कितने? 14 वर्ष से बराबर बाफ्टा से जुड़े हुए, तो ये इसके पुराने मेंबर हैं। अब देखते हैं आज का पांचवा प्रश्न। तो जो आज का पांचवा प्रश्न है, दिल्ली कोरोना मोबाइल एप्लीकेशन किसने लॉन्च किया है? तो दिल्ली कोरोना मोबाइल एप्लीकेशन दिल्ली सरकार ने लॉन्च किया है। तो इसको अभी दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल जी ने इसे लॉन्च किया है। तो ये क्यों किया है? इसमें दिल्ली के लोग, दिल्ली के जो सरकारी अस्पताल हैं और निजी अस्पताल हैं, उनमें वेंटिलेटर और बेडों की उपलब्धता के बारे में आसानी से जानकारी मिल सकेगी, इसलिए इस पोर्टल को, इस एप्लीकेशन को, इस मोबाइल एप्लीकेशन को लॉन्च किया गया। अब बात है यहाँ पे दिल्ली की, तो दिल्ली के वर्तमान में चीफ मिनिस्टर कौन है? अरविंद केजरीवाल। और वर्तमान में उपराज्यपाल कौन है? अनिल बैजल। अब देखते हैं छठवां प्रश्न आज का। तो जो छठवां प्रश्न है वो है पीएम स्वनिधि योजना। क्या है? पीएम स्वनिधि योजना का शुभारंभ किसने किया है? तो अभी हाल ही में पीएम स्वनिधि योजना का प्रारंभ हरदीप सिंह पुरी जी ने किया है, इसलिए इसका सही उत्तर है बी।
अब ये हरदीप सिंह पुरी कौन है? ये आवास और शहरी मामलों के मंत्रालय के मंत्री हैं। इन्होंने इस योजना को शुरू किया है। पीएम स्ट्रीट वेंडर्स आत्मनिर्भर निधि के द्वारा, इसका जो फुल फॉर्म है पीएम स्ट्रीट वेंडर्स आत्मनिधि, आत्मनिर्भर निधि, ये इसके द्वारा किफ़ायती ऋण उपलब्ध कराया जाएगा और साथ ही लगभग 50 लाख लोगों को, कितने? 50 लाख लोगों को इसका फायदा होगा। तो इसके द्वारा दस हज़ार रुपये का आसान ऋण उपलब्ध कराया जाएगा, जिसका लाभ कौन, फेरी वाले, विक्रेता, रेड़ी वाले, ये लोग इसका आसानी से लाभ ले सकते हैं और अपने बिजनेस को बढ़ा सकते हैं। अब देखते हैं आज का सातवां प्रश्न। तो जो आज का सातवां प्रश्न है वो है नेशनल फर्टिलाइजर, क्या है? नेशनल फर्टिलाइजर के नए सीएमडी कौन बने? तो अभी हाल ही में नेशनल फर्टिलाइजर के चीफ ऑफिसर जो बने हैं वो बी एन दत्त बने हैं, इसलिए इसका सही उत्तर है ए। राष्ट्रीय उर्वरक लिमिटेड के मार्केटिंग निदेशक, अभी तक ये मार्केटिंग निदेशक थे वीरेंद्र नाथ दत्त, इनको सीएमडी नियुक्त किया गया है और ये मनोज मिश्रा की जगह लेंगे। किनकी? मनोज मिश्रा की जगह लेंगे। अब बात है यहाँ पर राष्ट्रीय उर्वरक लिमिटेड की, तो इसका हेडक्वार्टर कहाँ है? नोएडा में, और इसकी स्थापना कब हुई थी? एक सितंबर उन्नीस सौ उन्यासी को इसकी स्थापना की गई थी। अब देखते हैं आज का नेक्स्ट प्रश्न आठवां। तो जो आज का आठवां प्रश्न है वो है एनबीए हॉल ऑफ फेम, क्या है? एनबीए हॉल ऑफ फेम में शामिल अमेरिकी बास्केटबॉल के किस खिलाड़ी का अभी हाल ही में निधन हो गया? तो एनबीए हॉल ऑफ फेम में शामिल अमेरिकी बास्केटबॉल के वेस अनसेल्ड का अभी हाल ही में निधन हो गया। तो नेशनल एनबीए क्या है? नेशनल बास्केटबॉल एसोसिएशन। इसके क्या है? 1978 में, कब? 1978 में एनबीए चैंपियनशिप में अपनी फ्रेंचाइजी वाशिंगटन विजार्ड्स का नेतृत्व किया था। और 1988 में, कब? 1988 में Naismith memorial basketball hall of fame में शामिल किया गया था। तो ये इंपॉर्टेंट प्रश्न है, खेल की दृष्टि से परीक्षाओं में आ सकता है। अब देखते हैं आज का नवा प्रश्न। तो जो आज का नवा प्रश्न दिया गया है वो है इंटरनेशनल डे, बहुत ध्यान से देखना, international day of innocent children's victims of aggression कब मनाया जाता है? तो ये जो दिवस है बहुत लंबा चौड़ा है, इसको प्रत्येक वर्ष 4 जून को मनाया जाता है, इसलिए इसका सही उत्तर है सी। इसका मतलब क्या है? इसका मतलब है दुनिया भर में हिंसा का शिकार हुए मासूम बच्चों का अंतर्राष्ट्रीय डे।
मनाया जाता है। तो इसकी शुरुआत कब की गई, क्यों मनाया जाता है, तो ये क्यों मनाया जाता है सबसे पहले ये देखते हैं। तो यह दिन बच्चों के अधिकारों की रक्षा के लिए संयुक्त राष्ट्र संघ की प्रतिबद्धता को दर्शाता है और इसीलिए इसे मनाया जाता है। अब ये शुरू कब हुआ? तो 19 अगस्त 1982 को। कब? 19 अगस्त 1982 को फिलिस्तीन के आग्रह पर आपातकालीन सत्र को बुलाया गया और उसमें संयुक्त राष्ट्र ने इसे मनाने की घोषणा की, क्योंकि तत्कालीन इजराइल की हिंसा से प्रभावित निर्दोष फिलिस्तीनी और लेबनान के पीड़ित बच्चों की याद में इसे मनाया जाता है। अब देखते हैं आज का दसवां प्रश्न। तो जो आज का दसवां प्रश्न है वो है पापुआ न्यूगिनी। क्या है? पापुआ न्यूगिनी जो एक स्वतंत्र राज्य है, भारत के नए उच्चायुक्त यहाँ पर कौन नियुक्त किए गए हैं? तो अभी हाल ही में यहाँ पर सुशील कुमार को नया उच्चायुक्त नियुक्त किया गया है। वर्तमान में ये विदेश मंत्रालय में संयुक्त सचिव के पद पर कार्यरत हैं और ये वहाँ पर विजय कुमार का स्थान लेंगे। किनका? विजय कुमार का स्थान लेंगे। अब देखते हैं आज का प्रश्न जिसका उत्तर आपको कमेंट करना है। तो जो आज का प्रश्न है वो है अल्ट्रा स्वच्छ डिसइंफेक्शन यूनिट किसने विकसित की है? तो इसका उत्तर आपको कमेंट करना है। और साथ ही यदि आपने वीडियो पूरा देखा है और वीडियो आपको पसंद आया है तो लाइक करें, लाइक जरूर करें और यदि पसंद नहीं आया तो डिसलाइक करके जाएं। वीडियो पूरा देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you.